परभाद बच्चों मैं चन्नन कुमार सिंग सहाइक सिछक मकत पूरुचि विद्याले गिरिडी आज इतिहास पिशे के अध्याय दो जिसका सिर्शक है इंडो चैना में राश्क्रवादी आंदोलन के उपर बिस्तार पुर्वक हम लोग को चर्चा करेंगे प्यारे बच्चों हमने अध्या एक में पड़ा था येरोप में राश्क्रवाद का उदय है उसी क्रम में उसी प्रकार की व्याथ्या को करते हुए हम लोग आज देखेंगे इंडो चैना में राश्क्रवादी आंदोलन इस प्रकार से इंडो चैना च्रित्र में राश्क्रवादी आंदोलन का विकास हुआ परचार परसाल हुआ क्या क्या घड़नाय हुई इसका क्या परफा हुआ और अंतर तप परिनाप्या इंडो चैना तीन देशों से बिल्डर बनाते हैं यानि वियर्लाम, लाओस, कमबोडिया ये तिनों को समिरित रूप से इंडो चैना कहा जाता है इस अध्या में इन तिनों में से मुठ्य रूप से हम लोग वियर्लाम के बारे में अध्यर्थ करेंगे यहां पर इ pierwsze कौल करने की बात है कि योगरोप में रास्क्रवाद का उदय है और इंडो-चैना में रास्कौद का उदय हुआ, दोलों में थोड़ी भीनता थी वहां पर रास्तांतर के खिलाब रास्क्रवाद का उदय हुआ उसी प्रकाल यहांपर आपनिवेसिक सासल के प्रतिरोथ के जुद्स पर रख all प्र्ञाचल सेश्रय सास्क के उसंग है और रख very त्रुमी पर जाते हैं इंडो चाइन एक्षेत्र में चीन का शासन का यानि वहां पर चीन के सरस्द स्राज करते थे वहां पर जितने भी समाज थे सब पर चीनी सासन का प्रभावा था दूसरे सब्तों में कहें तो चीनी भासा और संस्कृती का वहां पर असर था यानि वहां के लोग चीनी की भासा पूंते थे और चीनी सब्यता संस्कृती वो लोगों ने अपना लिया और जब चीन का सासन वहां से समाख हुआ तब वहां के लोगों ने चीनी सासन वावस्ता और चीनी सब्यता संस्क्रिती भाशास को बनाये रखा यानि वहां पर उन लोगों की सब्यता संस्क्रिती को काईं रखा उसी का पालन करते रहें प्रनियोंसी वर्चस और उसका प्रति रोझ अब हम लोग देखें लिए प्रांसिसी अभी हमने कहां कि वियत लाँ पर प्रांसिस्यों का कप्च ज़्टा तो प्रांसिस्यों का नियंतर सिर्फ सैनिक और आठिक मामले में ही नहीं था वरन उन लोगों ने यहां की सफ़ता संस्क्रिती को भी अपने अभिकार में या उन पर अपनी सफ़ता संस्क्रिती को इजालोपन करने में उन लोगों का उर्दान था उन लोगों ने वियत नाम की सभिता संस्कृति को नस्ड करने का परियास किया तो वहाँ पर जितने भी प्रकाव के लोग थे सभी वर्गों के लोगों ने रास्वाद की खामा को 50 पर जायदा पहतर संदा यानि दूसरे सब्दों में कहें तो जब फ्रांसिस्यों ने वियत नाम की सभिता संस्कृति को नस्ड करने का परियास किया तो उसी के परियाम सवरुप वियत नाम में रास्वाद का उगय होना सुरू हुआ यहाँ पर एक बात है कि फ्रांसिस्यों की सेना सबसे पहले वियत नाम में 1859 में आई और 1880 के दसक तक वियत राम के उपरी मिलाक इलाखे पर उनका कब्जा हो गया था अब हम लोग आगे करते देखेंगे प्रांसिसियों को पुनिवेश की ज़रत यूंपी बच्चों एक बात इतिहास कालू कहते हैं कि अगर अपने देश का विकास करना है तो उन्हें ज्यादा से ज्यादा उपनिवेशों का होना पुर्जब्ली है यानि उसके यूरॉप के देश ऐसा मानते थे कि अगर अपने देश का विकास चाहिए तो उपनिवेश स्थापित करने होंगी और उन्हें लोगों ने अपने विजट या सासिक देशों की क्राप्रितिक संसाधन को क्राप्त करने के लिए एक आइने आवस्तमों को प्राप्त करने के लिए उपनिवेस्ट बनाने के सुरू कर दिये दूसरी वहाद कुन बार यूराब में कुछ विखसित देशों का कुछ सभ्य देशों का यह मानना था कि उनका दाइट है कि जो सभ्यता के मामने में पीछरे हैं जो विकास की मामने में काकी पीचे हैं उन्हें मुख धार में लानाIF उनkat गृषणी कौंचाना उन्हें सभ्यतानी इनका दाइत्र है और यहीं को सोच है जो भोड़त में अंग्रेजों ने आंगर कहा था कि हम खार्तियों को स्वे बनाने आएं यहां का विकास करने आएं ठीक उसी तरफ प्रांसिस्यों ने वियत्नामियों को यह एकसास कराया कि वे यहां के दोगों को स्वे बनाने आएं और इसी के लिए बे पर्यास्थत है अपने इस उदेश की पूर्ती है तू यानि अपने स संसादनों की पूर्ती बेतु प्रांसिस्यों ने वियत लाम के एक महत्पुन पुप जाओ छेता, मेकौन देटा छेता, जहां पर चावल की खेवी के लिए अनुकूल परिस्थितिया मौदूर थी, मैं नहरे बनाना सुन कर दिया, ताकि चावल की खेते की जासे के और अधि नहरों का निवान किया, सिचाई गरवस्था की, जहनेकासी का परबंद किया, जील सबिल पायों कर चावल की खेते की खेते, और 1931 सिस्वी तकाते आधे वियत नाम तीसरा सबसे बड़ा चावल की खेते बन गया, इतनी बड़ी मात्रा में वहां चावल क्यादा हुने प्र इस साथ रेल घ्र्वर का निवान गया, इस रेल घ्री अप्रक का निवान सिर्फ वियतनाम म ने इसके बहर रावो, कमभोदिया, आधिक्यूमीी इस नेकलों से जुड़ा गया, कि हमारा ब्रापार की ज्यादा प्रगती हो सेना की आवाजा भी इससे हो सके और रेल के मांध्यम से हम संपूर्ण वियत नाम पर साशन नियतन स्थापित कर सके हैं और हमारा अगला निवेशों का विकास करना जरूरी है कि अभी हमने कहा कि अगर अपने देश का विकास करना है तो उनिवेश बलाने होंगे ऐसी सोचती यूरोपिय रास्पूर्टी सब्सक्राइब करने के लिए ताकि उनका विकास होगा तो यह पाते हैं कि अपने स्वामी रास्त के हितों की पूर्थी के लिए सवामी रास्त का अपने विधित शासित छेत्र से अपने हितों की पूर्थी करने के लिए उन लोगों ने कई प्रकार के उपाई कि कि उस समय के महत्तुन लेखर पॉल वर्णौन ने कहा था कि उपनिवेशों की अर्थ्रवस्था का विकास करना बहुत जरूरी है अगर वहां की अर्थ्रवस्था में विकास होगा तो वहां के लोगों का जीवन अस्तर सुथरेगा उनकी आए बढ़ेगी वे बजार में उतलब सारी वस्तूं को खरिदने ही होगे परेंगे इससे हमारा बजार बढ़ा होगा और परिलाव क्या होगा कि वियत लाम की लेकिन उन्होंने नहां यह दर्ब दिया कि इस प्रकारों की विकास में कुछ बाधाएं हैं जैसे वियत नाम की आवादी काफी जागा वहां पर किसान दोग्यों थे वो काफी कर्शे में डुबए वे थे और वो बादन की माह की तुर्णा में कम हो रहा था उन्होंने इन बातों को वाधा के रूप में कहा कि यहां के विकास में यह बात रही है अतर यहां पर और विकास करना पहुँ ज़र्णी है उसकमे वियत नाम की जो आर्थिक प्रश्था थी है जो जेविता का सोथ था उन्हेती और रबड के बादान है और इन रबड के बाद में पर प्रांसिस्यों का और वियत नाम के धनी लोगों का अधिकार था इस बगान में एक ब्रवस्था लाँ होती जिससे एक तरफा अनुबंध ब्रवस्था के बारे में जाने में किया है तो वियत नाम के बगानों में बगान मालिक और मजदूर के बीच एक अनुबंध होता है इस अनुबंध में सारे अधिका बगान मालिकों को दिये गये और मजदूरों को तनिक ब्यदिकार नहीं था अगर कोई भी मजदूर इस अनुबंध के बिरूत कोई कायरे कर दे थे तो उनकर बुकत्मा दर्श हो जाताता था उन्हें जेल में दादिया जाताता उन्हें सजा दिढ़ाती थी इस प्रकार की बवस्ता को एक तरफा अनुबंध बवस्ता कहा गया जो वियत नाम के बगानों में लागू थी तो स्थिती ये था कि इस प्रकाप की दवस्ताएं वियतनाव में नागू थी तो जो उपनिवेश के आर्थिक विकास की यहां जो बात हो रही थी पॉल वर्लाड ने जो कहा था वो यहां का नागू नहीं रहा जो गरीब लोग है वो गरीब ही रहे और अमीर होते गए यानि वियतनाव में कोई प्रकार के परिवर्दन प्रांसिसी नहीं दा सकते हैं आपनिवेशिक सिछा की दुवीधा हमारा अगला टॉपिक है अब हम लोग आगे देख के बच्चों कि कि किस प्रकार प्रांसिस्यों ने वियतनाव में सिछा दोरस्ता के माध्यम से वहां की किस प्रकार रास्त्रवाल को बढ़ाने में सिच्छा को अपना एक अपकंडा बनाया है प्रांसिसी जिनका अपक्रक्पजा है उनका यह स्वोच था कि अगर वियतनामियों को सब बनाना नहीं तो इसमें सबसे महत्पुन पुली का सिच्छा निवा सकता है कि प्रांसिसंगों के सामने एक समस्या कि कि वियतनामियों को किस फच्छा दिए यानि वियतनामियों को अगर अधिक पठानिका दिया जाएगा तो वे रोज़गार के लिए खड़े हो जाएंगे उनमें जान लुटता आजाएगा और दुसीवत खड़ा हो रहें लेकिन उन्हें कुछ से चिछित कामगारों की विजवरत थी विचाते थे कि कुछ वियतनामी पढ़े लिखें जो हमारे दक्तरों में हमारे काम में वह हमारे सहयूग करें यह सोच की प्रासिसी साथ लेकिन उस समय इस प्रकार की सोच से वहां पर जो कोलोन थे कोलोन को थे कोलोन यानि वियतनाम में जो प्रासिसी नालिक रहते थे जैसे इंग्लेंड वाले भारत में जब आया हम लोगोंने अंग्रीज का वैसे प्रासिसी में जो यह वियतनाम में प्रासिसी लोग आए उन्हें कोलोन का तो कोलोन लोगों को ये भैठा कि अगर वियत सब्सक्राइब को चीन नहीं है क्योंकि उस समय कि स्थिति यह थी कि पोलों लोग वहां पर हर छेतर में अपनी जड़े जमा चुके थे जैसे पोलों लोग दुखांदाव भी थे वकील भी थे सिछक भी थे यानि अनेक परकार की पिसाओं पर उनका अब दुकार था उन्हें कि वियर्णामी अगर अधिक पढ़ें उनके लिए संकट पैदा कर सकते हैं आप हमारा अगला टॉपिक है इसी में आधुनिक सोच और सिछा की भासा है सिछा तो देने की बात हो रही है लेकिन यहां पर क्या है कि प्रांसीसी लोग किस भासा में सिछा दें भासा का माध्य लोग इस पर फिर से प्रस्ना हुँए लोग जिने विजाय के वरिकमी कहा है उनमें चीनी संक्रता संस्कृती और भाषा समाहिं थी वे चीनी भाषा और संस्कृती बोद्दे औरiso प्रांसिसी सरकार को अब आप सामने यह आया अखरस की फ्रेंशवनीय आया या वियत्लामी आया यहां पर दो मत सामने आया है पहला मत की आशिज्य वियत्नाम्यों को फ्रेंश भासा में सिछादी जाए और दुसरा मतre आया कि नीचली कछाओं में वियतनामी भासा किसी चछा दी जाए और उपरी कछाओं में प्रांसिस्य भासा किसी चछा दे जाए इसका पुदेश दिये कि अगर वियतनामी प्रेंच भासा सिखेंगे तो उनका फ्रांजिस्यों से लगावड़ेगा वे वहां कि सब्यता संस्कृति से अपना प्रेम बढ़एंगे और वहां कि सब्यता संस्कृति स्कूलों में पढ़ने की चंदा नहीं थी और यहां एक महत्कुन बात है जहां से एक महत्कुन फ्रस्न उखता है कि स्कूली बच्चों को जान भूझ कर प्रांसिसी भेड कर दिया जाता था कि वे विद्याली सिच्छा को पूरी नहीं कर सके हैं कि यहां पर क्या है कि कासिस्यों को को यह है था कि अगर वियतलाव के बच्चे अधिक पड़ दिख जाएंगे तो वे रोजगार के लिए खड़े के जाएंगे इसलिए जान भूझ कर उन्हें पर इच्छा में फेल कर द इसलिए में वियतलाव क्या वाजी वान पॉइंट सवन एक दस्वनलव साथ करोड थी और केवल चार सो से भी कम विद्यार्थी स्कूली पढ़ाई को पूरा कर पाए था इतनी पूरी हाद थी वियतलाव में स्कूली किताबों में वियतलाव के बच्चों को पढ़ा जाता था था कि फ्रांसीसी सासक जो है वह बहुत अच्छे हैं परसंसां की राती उनका सासन बहुत ही बेटर सासन है उन्हें यह पढ़ाया जाता था कि वियतलाव के लोगों में बौधी काम करने की छमता नहीं है वे विद्यक्त काम को अच्छी तरह से कर सकते यानि खेतिवार वियतलामियों को महिर नकल्ची और दर्ब दिया गया उन्में रजना फिद्यक्त का भाव है विद्यक्त से प्रांसीसी यहां पर आये हैं इस प्रकार की बातों को विद्याले में बच्चों को पढ़ाया जाता है अब आगे का टॉपिक है आधूली दिखने की चार्ड प्रांसीसी ऐसा सोच रहे थे कि विद्यालाम की बच्चे के वाद पढ़ रिख दाएंगे उन्में सब्यता संस्क्रिती नहीं आएगा तक वो उसकार से दिखेंगे नहीं पश्चिमी स्यारी को अपनाने पर अधिक जोर दिया रहा लेकिन इस पुदेश से वहां पर 1907 में टॉकिन प्री स्कूल 1907 में टॉकिन प्री स्कूल खोला जहां पर पश्चिमी सिच्छा देने की व्यवस्ता ही गए इसमें विज्यान, स्वच्छता और प्रेंच भासा की सिच्छा दी रहा थी इसकी जो कच्छाएं है वो साम में चबती थी और इसका फीस अलग से दिया लिए यहां पर एक महत्कुर्ण बात यह है कि पश्चिमी स्यानी को अपने की बात कहिए रहत है यानि प्रियत नाम के बच्चे जो है वहां पर लंबे लंबे बाल अपने का पर्चलन था तो फ्रांसिस्यों का काना था कि उन्हें पश्चिमी स्यानी यानि छोटे छोटे बाल कटाने होंगे तब यहां पर उन्हें सिच्छा दी जाएगे उन्हें पश्चिमी फ्रांसिस्यों के जासा दिखना भी होगा इस प्रकाल का ताय वहां पर दिया गया था और काम किये थ पर सिच्छकों छात्रों ने वहां पर प्रांसिसी लोग पुस्तकें बनाएं उनका विरोध किया और यह विरोध सामने और जैसे नीचली कच्छा में बहुत जादर संख्या में विध्याफक कष्ण इसमें ुछ साथन अच्छा है तो उनको उल्टा करके हाँ अब रहती अच्छा दा लहा है इस प्रकार से उनको उलट देते और इस प्रकार से बच्छों के मन में प्रांसिस्यों के परती विरोध की पाना का विचार उपन करते एक घटना यहां पर होती है 1926 साइगोन नेटिव गल्स स्कुल में एक वियत नाम की बच्ची आकर कच्छा के आगे के बेंच में बैठा जहां पर प्रांसिसी बच्ची यानि कोलोन की बैठा करते हैं इतने में वहां विवार हो जाता है कि वियत नाम की बच्ची आगे की पंक्ति के सीट में कैसे करते हैं प्रिनाव यह हुआ कि उस स्कुल में जितने भी अन्य चातर थे वियत नाम के वे विरोध करने ने और यह विरोध स्कुल से बाहर वियत नामी जंता तक पंक्ति कि गया अब वे लोग भी इस बात का विरोध करने रखें अंतता प्रांसिसी सरकार ने निहादेश दिया कि साइगोन हेंटिक गल्स स्कुल से जिस लड़की को बाहर किया गया है उसे पुना वापस ले लेकिन वापस को ले लिया गया इन आंदोलन रुकाने आंदोलन चत्तार और हम यूं कहें तो विद्याथियों ने स्कूलों अ अपने अभ्यान में वहां पर सुबात किया था जैसे उन्हें 120 के दसक तक आते आते वियतनावी छाक्रों ने अपना संड़ठर बनाने लगा उन लोगों ने पॉलिटिकल पार्टी का निर्वान करने लिए जैसे कुछ उदार में अन्नार पार्टी यह पॉलिटिकल पार् स्कूल राजनिती और सांस्कृति लड़ाई का एक छेत्र बने अहां स्थान बने लिए वियतनामियों को अब तक इतना तोर तक को सिच्छा की व्यवस्था मां ध्याम मैच करां इन सबों को देखते हुए वियतनामियों को कि एकसास होने लगाता कि हमारा नियंत्रन हमारे अबने भुभात से आँ हो रहा है हमारा अपना पहिचार जो नहीं है संस्कृती है हमारी मुल्यों का प्रंपराओं का प्रहत्मान हो रहा है और उन लोगों में इस प्रकार के चाहलता हुए और प्रांसिस्जी ओं के विरुद्व में उन लोग एक चुट कोने लगे और उन्हें लगने लगा कि अच्छा नहीं है वे हुमारा सोशन कर रहे हैं हमारी सब्यता संस्कृती को नस्ट कर रहे हैं किसी भी देश की सब्यता संस्कृती को नस्ट करना एक बहुत वड़ी बात है अब आगे की टॉपिक में देखें लोग साप सपाई बीमारी और रोजमर्णा पर्तियों बीमारी के माध्यम से परश्टा के माध्यम से किस प्रकार से वियतनाव की जर्दा मेरा स्कवार बना ए कि वहां पर काफी गठीन संहस हुआ काफी दमन करना पड़ा उन्हें उन्हें से विलाव खरना पड़ा ऐसा क्या क्या हुआ हुआ है अभी तक हमें देखा इस सिच्छा दो शृष्टा के माध्यम से फ्रांसिसी जो हैं वह वियतनामीयों में राश्ट्रमार का विजारूं है एक आएदे मांध्राम को आएदे शेतर के मावने विमारी के मावने अब किस प्रकार से आगे दास्तुराद का प्रचार परसाथ बनाया विसे हम प्रशाइब हनोई भी अनुट नाम की राजधानी अनुट वियत नाम की राधानी हनोई जहां पर ट्रांसिस्यों का जमाड़ा अधिकतर ट्रांसिसी वहाँ पर रहते है उन्हों लोगों ने सोचा कि अपने एक नए क्वार्णी का निर्माण करें चाहिए नया अपना मुहला वसल और इस उन्दिष से उन्होंने अधुनिक हनोई का निर्मान करें रहा है और इस आधुनिक हनोई में चाहरी सड़ें वहां करेंनी निकासी ब्याशतां पर को साब सुथ्रास के रुप में निरमान किया निकासि राष्था परहा का बिश्यज जोर दिया जा रहा है कि उन्होंने ऐसे निकासी परवस्था बनाया जिसकी जो मुंँंगें फुराने धंग से जो हनुंग की बस्तिय inspired श्मार का प्रवद्धन करके उन्होंने हनोई के कुछ भाग को काफिश अधुनिक बनाया और अनुपलवे रहते हैं देशी हनोई यानि जहां पर डासिसी नहीं रहते हैं वियताह के लोग जहां पर रहते हैं उसने किसी भी तरह की व्यास्ता नहीं की गई वहां पर कचणा जमा होता था काफी गंदगीर होते थी नाली का पानी सड़क पर बढ़ता था वाहने पर बर्शाथ के मौसा में सारा गंदा पानी रोड़ पर जमा हो जाता था इस प्रकार से देशी हनोई यानि अधुनिक हनोई के अलामे जोचत था उसमें इस प्रकार का जमदगी सा था परिनाम क्या हुआ कि परिनाम यह हुआ कि 1913 में वहां पर एक प्लेग नाम करो है जिससे ब्यू बप्सक्ण का है ब्यू बप्सक्ण कॉलेक है जो शिर्फ देशी हनोई में नहीं आदुनिक हनोई के चेत्रों में इसका हेलाइ लगा क्यों कि अभी हमने बताया कि आदोनी खनुई में सीवर व्यवास्ता था यानि बड़े बड़े नाले बनाए गया और इन सीवरों के मार्धिम से चुहों का निर्वाज का वागमन पुदाब हो जो कि इस विवनिक लेखा सबसे बढ़ाता ही बना और कड़ी से कड़ी सुरच अच्छा घेरे में लोग नासीशी रहते हैं वहां भी चुहे अब बेरोटों भुजने लगे और वहां के लोगों को संकर्णित करने लगा है फिर क्या है फिर यह स्थिति लुई तो प्रवेश्यों नहीं किया चुहों को पकड़ने की यूजना होना है कि हम लोगों के लिए उन्होंने वियतनामियों को रहता है अब वियतनामी दो जो है वे चुहे के पत्ते इनाम की यूजना में आगे यानि जो वियतनामी जितना चुहा पकड़ेगा उसको उखना इनाम दिया जाए तो यह दाटा है तीस मैं का जो दिन ता उसके 20,000 चुहे वियतनामियों ने पकड़े थे चुहे पकड़ने के लिए वियतनामियों ने पहुत से तरीके अपना है जैसे वोगों ने जब कांसेस्यों ने कहा कि प्रमान देना है कि आपने कितने चुहों को पकड़ा है तो वियतनामी क्या करते थे चुहों को पकड़ लेते थे और उनका पूंच काटकर वहाँ पर सभूत के लुप में पेस करते जिससे प्रमानित होता था कि किस वियतनामी ने कितना जवाद देखा लेकिन वियतनामियों के लिए या रोजी रोटी का एक साधन बन देखा और स्थिती ये वी कि वे लोग जुहा पकड़कर छोड़ देते थे और कुछ वियतनामी तो अपने घरों में ही जवाद पादे थ जब इस चेश से प्रांसीसी परिशाम हो गए तो वे लोग इससे ऊपकर इसका अच्रम को समाथ कर दिया यानि जुहे पकड़नी की योजना का समाथ कर दिया तो लोग यहां पर देख रहे हैं वीमारी की बात है तो क्या है कि वियतनामी जों है वो किसी भी रूप से प्रा सिचशा का मांग्यों ध्रेंच बना रहे हैं तो उसे वीयतनामी सुन हमारी कर रहे हैं वियतनामी संकृती हो रहा है तो वह लोग अपने इस प्रहारres के दर्द में इंद्द हो रहे हैं यानि वहां के लोगों में राश्ट्रवात की फावना का घिरे घिरे विकास हो रहा है यह जुहों की धर्वकड़ की भी जहां तक बात है तो यहां पर भी वियतनावी जो हैं वे सहयोग नहीं कर रहे हैं सरकार का और आगे दिखा रहे हैं हम किस पलास प्रकार से विरन जोर करते हैं किस प्रकार से एसयोग कर हम हैने वेडियों करजें में तो वियतनाव कि आजानी कि Chocolate इनुपर से दो वर्स लेकिन कि उसे कंसे गंदनद्र मदद वियतनाप को गतंतर बने हैं अगले 30 साल तर इंतिदार करना पड़ा जानी 1975 धीरे धीरे वहां पर कई प्रकार के अंगोलन उपेड अब दिनिया होगी जैसा कि हम लोगों ने देखा कि वहां के बच्चे वहां के सिच्छ वहां की जनता वियतनामी जनता वहां की गरीब विय आगे के विडियो क्लास में कि किस तरह से आगे राश्ट्रवाद का परचार परसार हुआ और क्या क्या अगे बढ़ना है अगे देखेंगे कि धर्म और निवेस्वार विरोर यानि धर्म के माध्यम से भी किस प्रकार फ्रांसिस्यों के विरुद में राश्ट्रवाद के वर्म और का स्था खौषस्वार की फ्रांसिस्यों क्या से तरफ के वहां कर कम्यूनिस्टc संड़नय का जरुद म incent और वियक नाम पर सबसे सक्ति सानीनेस अमेरिका प्रवेश किया उसका प्रवाश किया उसका उन्जाम क्या हुआ और इस अमेरिका के विरुद्र रियोध्र में जोहा दिया इस प्रकात वहाँ प्रमेशनाओं ने गर्षक जा song Young को आप प्यारी बच्चों घर पर अवय से पढ़ेंगे और अगले वीडियो प्लास्मेंट हम इन सभी टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे कि अब हम आज जो पढ़ाया हुए विद्व हैं उनमें से कुछ प्रस्म आपको हमवर्क के लिए देख देए हैं प्यारी बच्चों अभी तक हमने जो इंडो चाइना चेत्र के रास्त्रवाद के बारे में चर्चा किया है थोड़ा सा उसका एक रख स्केच यहां पर दिखाए जा रहा है वियत नाम लाओस कमबोडिया आप विस्व के राजनितिक मानचित्र में देखेंगे जब तो इस प्रकाव से एक छोटा सा लटका हुआ छेत्र दिखेगा जिसका यह जूंग रूप है एक राख है आप हव सबस्तित है उसे देखेंगे क्योंकि यह परिच्छा के लिए बहुत ही महाखुल है अब आज के पढ़ायवे फाट पर हम आपको पांच हमबर्ग दे रहे हैं जिसे आप कौपी और पेंसे नोट करेंगे मेरा आठ का पहला प्रस्ठ है इंडव चाइना इन देशों से मिलकर बना है। इंडो चैना तीन देशों से मिलकर बना है। वियतनाम लावोस और कंबोडिया। इस अध्याय में हमने वियतनाम के सुतंतरता शिंघर्स के बारे में विस्तातोबर अध्यां किया है। करें। दूसरा प्रस्ण एक तरफा अनुबंद व्रावस्ता क्या है। जैसा की चर्चा हुआ वियतनाम के बगानों में इस प्रकार की व्रचली थी। उन बगानों पर खासिस्यों का और वियतनाम के धनी लोगों का अधिकार थी। वे इस प्रवस्ता को महां पर लागू किये हुएते और मजदूरों को इस अनुबंद के आधार पर महां पर काम करना पड़ता था। इस अनुबंद के व्रवस्ता थी। जिसके अनुबंद के विय। जिसके अनुबंद के विरुद को इसे सदिकार मिले वे थे। उन्हें जेल मटा दिया राता था। उन्हें सजादी राती थी। इस प्रकार की व्रवस्ता को एक तरफा अनुबंद व्रवस्ता का दिया। तीसरा प्रस्ण है वियतनाम के केवग एक किहाई जाती ही स्कूली पढ़ाई सपंता पूर्वक पूरी कर पाते थे। क्यों। प्रांसिस्यों का सोच था कि वहां के जो व्यतनाम के बच्चे हैं अगर अधिक पढ़ जाएंगे और वे अपना हक के लिए आंदोलन करेंगे। जिससे प्रांसिसी जो बच्चे हैं तो वियतनाम के बच्चे अगर अधिक पढ़ जायां तो वे रोजगार के लिए पढ़े जाएंगे। एक आकड़ा हमने पताया था उन्हें पच्ची सिस्वी में जब वहां की आपादी 1.7 एक सुरो साथ करोड़ थी उसमें 400 से दी कम वियतनाम के बच्चे स्कुली बढ़ाएंगे। इतना आकड़ा अजीब सा है। अगला प्रस्न है प्रासिस्वी ने में कॉन डलटा झाट में नहरे बनवाना कर सुरूब कियों कर देगा? के óशी जब वियतनाम पर करजा स्थापिन व्यस्ताफ पर उन्हें ने देटा कि में कॉन डलटा चेतर है वह काप्य उपजाओ उप्यार है। आता वहां पर चावल की खेती अच्छी हो सकते हैं। इस उदेश से अपने इस आर्थिक उदेश से ट्रासिस्यों ने में कॉंग डेल्टा चेत्र में नहरे बनाना और उसे सुखाना सुख करें। लिए 52алоर प्रस्ट है। उपणिवेश कारों के सभ्यता में संध्य क्या अभी करें। दिखाना उनको रास नीं दिखाना उनका कुप दाइत क्या रिए पार दूसरों पर कब्जा करते हैं यह रोपीय देसों का सब्वेता मिशन का अर्थता दूसरे देसों पर जाकर कब्जा स्थापित करना और उन्हें सब बनाना और सब बनाने की उन्देश का परचार पुसार करना आप आगे के वीडियो में हम आगे का टॉपिक पर चर्चा करेंगे तरे बंचों आप अवेसे आगे के टॉपिक का अभ्यान करके आप बस्तित होंगे मैं अगले वीडियो में पर चर्चा करूंगा रहनुआ